दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त MANOJ KUMAR MISHRA, एक फिलोसोफर और एस्ट्रोलॉजर। मैं आप सभी लोगों का अपने YouTube channel ASTRO AAURA WORLD पर हार्दिक स्वागत करता हूं और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप लोग अभी मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम लोग चर्चा करेंगे Mithun lagna वालों का September 2024 का महीना गोचर के हिसाब से किस प्रकार की ऊर्जा लेकर आ रहा है। तो सबसे पहले बात करेंगे राशि जो परिवर्तित हो रही है बुध से। बुध कहाँ है? 5 सितंबर को बुध कर्क राशि से निकलकर सिंह राशि में आ जाएंगे और 24 सितंबर को ये बुध सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में आ जाएंगे। बात करते हैं सूर्य की। सूर्य 17 तारीख को, 17 सितंबर को सिंह राशि से निकलकर कन्या राशि में आ जाएंगे और शुक्र 19 तारीख को, 19 सितंबर को कन्या राशि से निकलकर अपनी ही राशि तुला राशि में आ जाएंगे। अब उनकी बात करते हैं जिनका इस महीने कोई परिवर्तन ग्रहों का नहीं हो रहा। मंगल आपके मिथुन राशि में ही चलते रहेंगे पूरा महीना। बात कर लेते हैं गुरुदेव बृहस्पति की। गुरुदेव बृहस्पति भी अपने वृषभ राशि में चलते रहेंगे पूरा का पूरा मंथ। राहु की बात करते हैं, पूरा महीना आपके टेंथ हाउस में या मीन राशि में गोचर करेंगे। केतु कन्या राशि में गोचर करेंगे और शनि की चर्चा करते हैं तो वह अपने ही घर में, मतलब अपनी ही राशि में आप गोचर करते रहेंगे, लेकिन वक्री पोजीशन में होंगे कुंभ राशि में। अब हम लोग बात करते हैं डेट वाइज प्रेडिक्शन की। तो देखिए एक तारीख 27 और 29, 27 से लेके 29 तक ये टाइम फॉर इन्वेस्टमेंट है। अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो टाइम अच्छा है। 2 तारीख से लेकर 4 तारीख तक और 30 तारीख तक ये अपने भाइयों से लड़ने का या वाद विवाद करने का समय बिल्कुल भी नहीं है, इसमें नुकसान हो जाएगा। 5 से लेकर 6 तक 19 और 20 की बात करते हैं, लव एंड रोमांस का भी टाइम है, लेकिन इस समय आपको ना जॉब का परिवर्तन जो बहुत समय से आपको चाहिए था कि मेरी जॉब परिवर्तित हो जाए, तो ये समय चल रहा है सितंबर का महीना, लेकिन इन डेट्स को थोड़ा सा आपको अवॉइड करना है। बात करेंगे 7 से लेकर 9 तक चिल्ड्रन टाइम, 10 और 11 ये एनिमी टाइम। एनिमी टाइम उसको कहते हैं कि जैसे विरोधी पक्ष हमारे ऊपर हावी होने की पूरी कोशिश करते हैं। दस, 12 से लेकर 14 और 25 से लेकर 26 तक आपको अपनी स्पाउस के साथ वाद विवाद से बचना है। 15 से लेकर 16 तक हेल्थ इश्यूज है, 17 18 21 22 गुड टाइम है और 23 से लेकर 24 तक खर्चे वाला समय है। तो ये हुआ चंद्रमा के हिसाब से प्रेडिक्शन। अब हम लोग बात करते हैं देखिए कुंडली की। तो इस समय स्टार्टिंग हम लोग क्या करते हैं, बुध से करते हैं। और बुध कहाँ है? सेकंड हाउस में बैठे। कुल मिलाकर अगर मैं आपसे बात कहता हूं कि मंगल तो हमारी लग्न में बैठे, क्योंकि लग्नेश हमारे कौन है? बुध। कहाँ कहाँ के मालिक है? फोर्थ हाउस के मालिक है और हमारे लग्न के मालिक है। अब यहां पर संबंध किससे बना हुआ है? सेकंड हाउस से बना हुआ है। और यहां बैठे कौन है? मंगल। तो कुल मिलाकर अगर मैं आपसे बात कहूं तो मन में तो आपका क्या है? उत्साह है, एकदम क्रोध भी है, और आपका मन यह है कि मैं कोई भी काम बहुत तेजी के साथ करूं। साथ में आपका मन क्या है?
साथ में आपका ये संबंध है ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने की, आपके अंदर एक मन में एक ऐसा विचार चल रहा है कि मैं ज्यादा से ज्यादा धन कमाऊं, इस तरीके के विचार आपके रहेंगे। और आपके पास पूरी ऊर्जा भी इस महीने मंगल की रहेगी। मतलब कहने का, देखिए आप एक चीज को समझिए, जो हमारा लग्नेश है वो चलता किस हिसाब से है? बुद्धि के हिसाब से चलता है। मंगल क्या है? मंगल हमारे शरीर की ऊर्जा भी है और मंगल क्रोध भी है। तो इन दोनों का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन मैं नहीं मानता, लेकिन एक चीज का बिल्कुल आपको ख्याल रखना है कि आपको किसकी सुननी है, अपनी बुद्धि की सुननी है। आपको किसी भी पर ज्यादा क्रोधित नहीं होना है। अगर वो आपका काम नहीं करता तो आप सोचते क्या हो कि कुछ पैसे खर्च करके हमारा काम हो जाए, लेकिन वो फिर भी नहीं करा, तो वहां पर थोड़ा सा पेशेंस बनाना है। आपको ये समझना है कि ताकत से आपका काम नहीं होगा। ये ताकत हमें कहाँ इस्तेमाल करनी है? अपनी बॉडी की ऊर्जा में। हम प्रयास को ज्यादा से ज्यादा करें, लेकिन हमारा अधिकार दूसरे के ऊपर क्रोध करने का बिल्कुल भी नहीं। नए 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 रास्ते आपको बुध देता रहेगा। क्यों देता रहेगा? क्योंकि पराक्रम के भाव में भी आ जाएगा, तीसरे मतलब तीसरे स्थान पर आ जाएगा पांच तारीख के बाद। तो यहां आपको बहुत ज्यादा, जिसे कहते हैं ना, एकदम से नए नए रास्ते निकाल के देगा। चौबीस तारीख के बाद जब ये आपके घर के सुकून वाले, बिल्कुल अपने घर के सुख वाले उसमें आएगा, तब आप समझिएगा कि एकदम जो भी आपने प्रयास करे वो एकदम सही डायरेक्शन में गए, आपका जो मन है एकदम प्रफुल्लित होगा। तो ये हुआ हमारी लग्नेश की बात। अगर हम लोग बात करते हैं थर्ड हाउस की, थर्ड हाउस में बैठे कौन है? सूर्य। सूर्य थर्ड हाउस में अपने ही घर में बैठे हैं और साथ में उनके सामने अगर आप देखोगे किसका चर्चा हो रहा है? शनि की। देखो आप, ये जो एक कॉम्बिनेशन इस समय बना हुआ है कि सूर्य शनि को देख रहे हैं, ये एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन आप लोगों के लिए साबित होगा। किस चीज के लिए? जो Mithun lagna वाले मतलब अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेके जाते हैं उनके लिए, जो विदेश की यात्रा करना चाहते हैं उनके लिए, और जो भी अपने मंच पर अपनी बात रखना चाहते हैं, पब्लिक के सामने आना चाहते हैं, ये समय उनके लिए बहुत ज्यादा बढ़िया बना हुआ है। कारण क्या है? सूर्य प्रकाशित कर रहे हैं शनि को, तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन देखा जा रहा है। इसका लाभ उठाइए। कब तक है? सत्रह तारीख तक। आप सोलह तारीख तक मान के चलिए कि जो भी आपको काम करने हैं, बड़े बड़े डिसीजन लेने, क्यों डिसीजन लेने की बात क्या है? सूर्य पराक्रम के हाउस में अपने ही घर में है, तो आपको ज्यादा उन्नति का जो चांस है वो यहां तक मिलेगा। अब हम लोग बात करते हैं फोर्थ हाउस की। शुक्र बैठे हैं केतु के साथ, सामने है राहु, तो शुक्र का सीधा दृष्टि किस पर जा रही है? राहु की। देखिए पूरी तरीके से आपका मन किस प्रकार का रहेगा? आपका मन ये रहेगा कि मैं नई नई चीजें खरीदूं, अपने घर को सजाऊं, अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट करूं, अपने घर को सुंदर बनाऊं और कोई ना कोई व्हीकल खरीदूं। तो ये सारा सीन आपके साथ बना रहेगा। तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन यहाँ देखा जा रहा है। बात कर लेते हैं जब शुक्र उन्नीस तारीख को आपके फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे तो ये अपने ही घर में आएंगे। जो इच्छाएं आपकी होती हैं वो क्या करेंगे, इच्छा पूर्ति का कार्य करेंगे। इच्छा पूर्ति का कार्य क्यों करेंगे? क्योंकि इलेवेंथ हाउस का संबंध किससे बना है? फर्स्ट हाउस से बना है। तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन देखा जाता है। बात कर लेते हैं फिफ्थ हाउस की, शुक्र के माध्यम से मैंने आपको बताया। सिक्स हाउस की अगर हम लोग बात करते हैं, रोग ऋण शत्रु का भाव, मालिक कौन है? मंगल। बैठे कहां पर है? हमारे प्रथम भाव में, मतलब खुद लग्न में बैठे हैं या मंगल। और दूसरा घर इनको कौन सा प्राप्त है? इलेवेंथ हाउस है, मतलब ये वाला लाभ भवन। आप ये देखिए, आपको जो भी सर्विस आप देते हो उससे आपको लाभ होगा। जो भी चीज, जो भी लोग आपके नीचे अंडर में काम करते हैं उनके साथ आपके जो रिलेशन होंगे, मतलब जैसे आप उनसे चाहते हो ये ऐसे काम करे तो वो उसी ढंग से काम करेंगे, आपको लाभ होगा। कुल मिला के मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि जिन Mithun lagna वालों का अभी अभी तक कोई जॉब नहीं लगी है, एक बेस्ट समय है ये पूरा महीना कि पूरे प्रयास के साथ काम करें, उनकी जॉब लग जाएगी। कहीं परिवर्तन चाहते हैं परिवर्तन भी होगा, तो ये एक अच्छा समय है। आपके नीचे काम करने वाले लोगों से आपका लाभ होगा। और जो भी चीज आप सोच रहे हो कि मुझे किस चीज से, सेवा से, छठा हाउस किस चीज का होता है? रोग ऋण शत्रु का हाउस होता है, सेवा का भाव भी है। तो देखिए, आपको सिर्फ मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि जैसे हम लोग ये करते हैं ना कि हमारा जो भाग्य उदय है वो किस चीज से इस समय दिखा रहा है? सर्विस से, जो भी हम मेहनत करते हैं उससे। और दूसरा मैंने आपको बोला सेवा का भाव भी है, तो यहाँ आपको कुछ ना कुछ सेवा, जिसकी भी आप सेवा करना चाहते हैं, ये आपको देखना है कि आप किसकी सेवा करते हैं, तो आप जितनी ज्यादा सेवा करेंगे आपको उतना प्रॉफिट होगा। अब हम लोग बात करते हैं आपके सेवेंथ हाउस की। सेवेंथ हाउस में क्या है कि मंगल की सीधी दृष्टि यहाँ पड़ रही है और गुरुदेव बृहस्पति का हाउस है, ट्वेल्थ हाउस में बैठे हुए हैं गुरुदेव बृहस्पति। तो देखिए, कुछ समय आप ये समझिए कि जब मंगल लग्न में है और उनकी सीधी दृष्टि सेवेंथ हाउस में पड़ रही है, तो आपका जो भी कुछ बोलना होगा आपकी स्पाउस के लिए, मतलब बहुत अच्छे शब्द जो आप बोल रहे हो वो भी कैसे चुभने वाले शब्द उनको प्रतीत होंगे। तो इसमें कहने का मतलब यह है कि थोड़ा सा अच्छे से आप लोग बातचीत कीजिएगा, लेकिन व्यंग्यात्मक तरीके से नहीं, क्योंकि मंगल किसके घर है? बुध के घर में है। तो अगर आपने कोई व्यंग्यात्मक वाणी का इस्तेमाल किया तो क्या होता है, आपस में झगड़ा होने की संभावना रहती है। हम लोग बात करते हैं आपसे आपके एट्थ हाउस की मालिक कौन है, शनि बैठे कहां पर है? आपके नाइन्थ हाउस में भाग्य भवन में आठवें हाउस का साबु स्वामी बैठा है। इसका मतलब क्या है कि जो काम हमसे पिछले उसमें नहीं हुए, छूट गए, कोई चीज रह गई है अगर हमसे, तो हमें दोबारा पीछे हटना है और उस काम को दोबारा से सही करके लेकर आना है। कहीं अगर आपका कोई उन्नति का चांस आपको पिछले कुछ महीनों में दिखा और आपने उसका लाभ नहीं उठाया या कोई भी सर्कमस्टांसेस बने, तो ये फिर दोबारा आपको मौका मिल रहा है, क्योंकि वो भाग्य के स्थान में शनि आपको क्या कर रहा है, प्रमोट कर रहा है कि जो भी काम रह गया उसको पूरा करो, पेंडिंग काम को छोड़ो मत। अब बात करते हैं हम आपके नाइन्थ हाउस की चर्चा हो गई क्योंकि शनि बैठे हैं और इस समय किसकी बात हो रही है, सूर्य का प्रकाश यहाँ पर आ रहा है। कहने का मतलब सिर्फ यह है जो भी काम रह गया उसको पूरा कर दीजिए। टेंथ हाउस की चर्चा करते हैं, राहु दस में है। राहु दस वालों को ज्यादा टेंशन रहती नहीं है, जो भी वो सोचते हैं करते हैं। लेकिन यहाँ सबसे महत्वपूर्ण कॉम्बिनेशन 18 तारीख तक क्या बना हुआ है, शुक्र की दृष्टि राहु पर पड़ रही है। कहने का मतलब सिर्फ इतना है, वैभवता के ऊपर आप लोग खर्च करोगे। जो भी चीज आप सोचते हो लाइफ में, शुक्र क्या है, वैभव है हमारे जीवन का या धन है हमारे जीवन का, तो वो आपको प्रचुर मात्रा में इस महीने में प्राप्त होगा, जिससे आप खर्च भी अच्छा करोगे और आपका मन भी प्रफुल्लित रहेगा। बात करते हैं इलेवेंथ हाउस की, मालिक है मंगल। मैंने आपको बोला कि जब भी लाभ भवन का मालिक लग्न में होता है तो व्यक्ति को क्या होता है, हर तरफ से पैसा आता है। तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन है। बात करते हैं आपके ट्वेल्थ हाउस की। ट्वेल्थ हाउस में बैठे हैं गुरुदेव बृहस्पति, जो खर्चे वाले भाव में बैठे हैं। और जब आप इस चीज को समझोगे कि खर्च किस जगह पर होगा, खर्च हमारा होता है हमारे बच्चों की फीस के ऊपर, अच्छी अच्छी जगहों पर हमारा खर्च होगा। तो ये एक छोटा सा मैंने आपको अपने आ, मतलब सितंबर का महीना Mithun lagna वालों के लिए कैसा जाएगा इस चीज के ऊपर बताया। अब ये देख लेते हैं कि जिन Mithun lagna वालों की अभी शादी वगैरह नहीं हुई है, विवाह के लिए वे सोच रहे हैं, तो ये महीना विवाह के लिए अभी उपयुक्त नहीं है। मतलब अभी कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आपको नहीं दिखाई देगी जिससे कि आप ये कहोगे कि मैं इसके साथ मैरिज कर लूं। तो खोजते रहिए, समय अपना लगाते रहिए, लेकिन जैसे ही समय बलवान होता है आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों ने भी इतना समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.